हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Worksheet number 73। Worksheet number 73 Hindi का Worksheet है। हिंदी के Worksheet में आज हम जॉर्ज पंचम की नाक पढ़ेंगे, जो लिया गया है कृतिका भाग 2 से। यह Worksheet है क्लास टेंथ का और Worksheet 30 December 2020 का है। बच्चों, जॉर्ज पंचम की नाक यह एक व्यंग रचना है जो लिखा गया है कमलेश्वर जी के द्वारा। हमने पहले की वीडियो में भी जॉर्ज पंचम की नाक पर चर्चा की थी। तो क्या होता है बच्चों, इंग्लैंड की महारानी भारत के दौरे पर आने वाली होती है, इसीलिए हर जगह साफ सफाई का अच्छे से ख्याल रखा जाता है। अब इसी बीच क्या होता है कि जॉर्ज पंचम की नाक जो है वह गायब हो जाती है। अब जॉर्ज पंचम की नाक गायब होने की बात कहाँ तक पहुँचती है, तो नेताओं तक पहुँचती है। अब सभी परेशान हो जाते हैं कि इस नाक को आखिर लगाया कैसे जाए। तो वो बुलाते हैं किसे, एक मूर्तिकार को। मूर्तिकार आता है, जॉर्ज पंचम की मूर्ति को देखता है जो लगा होता है इंडिया गेट के पास। मूर्तिकार बेचारा होता तो गरीब है, लेकिन वह एक अच्छा कलाकार होता है, इसीलिए वह उन लोगों को कहता है कि वह जॉर्ज पंचम की नाक अवश्य लगा देगा, लेकिन उसके लिए उसे यह जानना होगा कि जॉर्ज पंचम की मूर्ति बनी किस पत्थर से है। अब नेताओं ने कर्मचारियों को आदेश दिया कि यह पता लगाओ कि जॉर्ज पंचम की मूर्ति जो है वह किस पत्थर से बनी हुई है। अब भैया सभी जगह खोज लिया गया, लेकिन कहीं भी पता नहीं चला कि आखिर जॉर्ज पंचम की मूर्ति बनी है तो बनी है किस पत्थर से। मूर्तिकार को इस बात का पता नहीं चला, लेकिन तब भी मूर्तिकार निराश नहीं हुआ। उसने नेताओं से कहा कि अच्छा ठीक है, मैं ऐसा करता हूँ कि मूर्ति किस पत्थर से बनी है यह ढूंढ निकालता हूँ। तो कैसे ढूंढूंगा? तो मूर्तिकार ने पूरे भारत का भ्रमण किया, सभी जगह छान लिया, सभी पहाड़ पर्वत सभी जगह देखा, लेकिन जॉर्ज पंचम की मूर्ति किस पत्थर से बनी है यह उसे पता नहीं चला। वह आया और उसने हुक्कामों से कहा कि जॉर्ज पंचम की मूर्ति जो है वह भारत के पत्थरों से नहीं बनी हुई है, वह किसी विदेशी पत्थर से बना हुआ है। अब सभी परेशान कि अब भैया कैसे नाक लगाई जाएगी। फिर से सभी राजनेता जो थे वह उदास हो गए कि अब क्या करेंगे। तभी मूर्तिकार के दिमाग में एक ख्याल आया कि क्यों ना हम अपने देश के महान व्यक्तियों की मूर्तियों का नाक देखें कि वह लाट पर फिट बैठ रही है कि नहीं। अब फिर वह भारत भ्रमण पर निकला। सभी जगहों की मूर्तियों को देखा, गांधी जी की मूर्ति को देखा, चंद्रशेखर आज़ाद की मूर्ति को देखा, बंगाल गया, वहाँ रविन्द्रनाथ टैगोर की मूर्ति को देखा। तो इस तरह वह फिर से भारत भ्रमण कराया, लेकिन किसी की नाक जो है वह लाट पर फिट नहीं बैठ रही थी। अब चलिए जॉर्ज पंचम की नाक को जारी रखते हुए आगे देखते हैं कि आगे क्या हुआ। सुनकर सब हताश हो गए और झुंझलाने लगे। मूर्तिकार ने ढांढस बधाते हुए आगे कहा, सुना है कि बिहार सेक्रेटेरिएट के सामने सन बयालीस में शहीद होने वाले बच्चों की मूर्तियाँ स्थापित हैं। शायद बच्चों की नाक ही फिट बैठ जाए। यह सोचकर वहाँ भी पहुँच पड़ा। उन बच्चों की नाकें भी इससे कहीं बड़ी है। अब बताइए मैं क्या करूँ। अब देखिए मूर्तिकार बेचारा कहाँ पहुँचा? बिहार सेक्रेटेरिएट। बिहार सेक्रेटेरिएट के सामने बयालीस शहीद बच्चों की मूर्तियाँ लगी थीं और उसने क्या किया? बयालीस शहीद बच्चों के नाकों को देखा, लेकिन उनमें से किसी का नाक जो है वह जॉर्ज पंचम के नाक पर फिट नहीं बैठा। अब फिर से सभी परेशान। राजधानी में सब तैयारियां थीं। जॉर्ज पंचम की लाट को मलमल कर नहलाया गया था, रोगन लगाया गया था, सब कुछ हो चुका था, सिर्फ नाक नहीं थी। रोगन शब्द का अर्थ होता है बच्चों एक लेप जो मूर्तियों पर लगाया जाता है मूर्तियों को साफ रखने के लिए। तो अब राजधानी दिल्ली में सभी तैयारियां हो गई थी। जॉर्ज पंचम की लाट को अच्छे से मलमल करके साफ किया गया था, सब कुछ हो गया था, सिर्फ उस पर नाक लगानी थी। बात फिर बड़े हुक्कामों तक पहुंची। बड़ी खलबली मची। अगर जॉर्ज पंचम की नाक न लग पाई तो फिर रानी का स्वागत करने का मतलब यह तो अपनी नाक कटाने वाली बात है। अब देखिए सरकारी तंत्र में जॉर्ज पंचम की नाक लगाने को लेकर के क्या हो गई, खलबली मच गई। अब लोग फिर से परेशान हो गए कि अब क्या किया जाए। महारानी एलिजाबेथ जब हमारे देश आएंगी तो हम कैसे उनकी स्वागत करेंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या झलक रहा है। तो यहाँ पे हमारा देश भारत आज़ाद होकर भी अंग्रेज़ों के गुलाम की तरह लग रहा है।
और यह क्यों लग रहा है? तो यहाँ की सरकारी तंत्रों की चापलूसी की वजह से और गुलामी की वजह से। उन्हें अपने उस अतिथि की नाक बहुत मूल्यवान प्रतीत होती है, जिसने भारत को गुलाम बनाया और अपमानित किया। लेकिन मूर्तिकार पैसे से लाचार था, यानी हार मानने वाला कलाकार नहीं था। एक हैरत अंगेज ख्याल उसके दिमाग में कौंधा और उसने पहली शर्त दोहराई। अब देखिए, मूर्तिकार के बारे में तो पहले ही बताया आपको कि वह बेचारा पैसे से लाचार था, यानी गरीब था, लेकिन हार मानने वाले में से नहीं था। उसके दिमाग में फिर से वही ख्याल आया। एक बार पहले भी उसके दिमाग में यह ख्याल आया था कि मूर्ति पर जिंदा नाक लगा दी जाए। फिर उसने हुक्कामों के सामने अपनी पहली शर्त को दोहरा दिया। जिस कमरे में कमेटी बैठी हुई थी उसके दरवाजे फिर बंद हुए और मूर्तिकार ने अपनी नई योजना पेश की। चूँकि नाक लगाना एकदम ज़रूरी है, इसीलिए मेरी राय है कि 40 करोड़ में से कोई एक जिंदा नाक काटकर लगा दी जाए। अब देखिए, मूर्तिकार ने फिर से वही शर्त दोहराई कि अगर नाक लगाना इतना ज़रूरी है तो हमारे देश की जो जनसंख्या है उनमें से किसी एक की नाक तो लग ही सकती है, इसमें कोई हर्ज नहीं। बात के साथ ही सन्नाटा छा गया। अब भैया कोई जिंदा नाक लगाया जाए तो लगाया जाए कैसे? कुछ मिनटों की खामोशी के बाद सभापति ने सबकी तरफ देखा। अब सभापति जो थे वह सभी को देख रहे थे। सबको परेशान देखकर मूर्तिकार कुछ अचकचाया और धीरे से बोला, आप लोग क्यों घबराते हैं? अब भाई जिंदा नाक लगाना कोई आसान काम तो था नहीं, लेकिन सबको परेशान देख करके मूर्तिकार क्या हुआ, अचकचा गया। अचकचाना यानी कि औचक्का होना। कहता है आप लोग क्यों घबराते हैं, यह काम मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, नाक चुनना मेरा काम है, आपकी सिर्फ इजाज़त चाहिए। कानाफूसी हुई और मूर्तिकार को इजाज़त दे दी गई। मूर्तिकार सबको घबराए हुए देख करके कहता है कि आप लोग परेशान मत हो, नाक चुनने का काम मेरा है, आप सिर्फ मुझे इजाज़त दीजिए। फिर क्या हुआ, सभा में सभी के बीच फिर से कानाफूसी शुरू हो गई और मूर्तिकार को इजाज़त दे दी गई। आगे क्या होता है वह देखिए। अखबारों में सिर्फ इतना छपा कि नाक का मसला हल हो गया और राजपथ पर इंडिया गेट के पास वाली जॉर्ज पंचम की लाट के नाक लग रही है।
अब देखिए, अखबार में सिर्फ इतनी ही खबर छपी कि जो राजपथ यानी इंडिया गेट के पास मूर्ति है जॉर्ज पंचम की, उस पर नाक का मसला हल हो गया है, अब उस पर नाक लगाई जा रही है। नाक लगने से पहले फिर हथियार बंद पहरेदारों की तैनाती हुई। मूर्ति के आसपास का तालाब सुखाकर साफ किया गया, उसकी रवाब निकाली गई और ताज़ा पानी डाला गया ताकि जो जिंदा नाक लगाई जाने वाली थी वह सूखने ना पाए। इस बात की खबर जनता को नहीं थी। यह सब तैयारियां भीतर ही भीतर चल रही थी। रानी के आने का दिन नज़दीक आता जा रहा था। मूर्तिकार खुद अपने बताए हल से परेशान था। जिंदा नाक लगाने के लिए उसने कमेटी वालों से कुछ और मदद मांगी, वह उसे दे दी गई, लेकिन इस हिदायत के साथ कि एक खास दिन पर हर हालत में नाक लग जानी चाहिए। और यह दिन आया, जॉर्ज पंचम की नाक लग गई। अब देखिए, जॉर्ज पंचम की नाक लगाने का कार्यक्रम शुरू हो गया था। नाक लगाने से पहले इंडिया गेट के पास जो छोटे-छोटे तालाब हैं उनको साफ किया गया और उनमें साफ पानी भरा गया ताकि जो जॉर्ज पंचम की जिंदा नाक लगाई जाए वह क्या ना हो, सूखने ना पाए। अब बेचारा मूर्तिकार अपने दिए गए सलाह में खुद ब खुद फंस गया। क्या करे, कैसे लगाए, कुछ समझ ही नहीं आ रहा था उसे। उसने फिर हुक्कामों से कुछ और मदद मांगी, उसे मदद भी दे दी गई, लेकिन उसे कहा गया कि उस दिन तक नाक अवश्य लग जानी चाहिए जिस दिन इंग्लैंड की महारानी यहाँ पहुँचेंगी। सब अखबारों ने खबरें छापी कि जॉर्ज पंचम के जिंदा नाक लगाई गई, यानी ऐसी नाक जो कतई पत्थर की नहीं लगती। लेकिन उस दिन के खबरों में एक बात गौर करने की थी, उस दिन देश में कहीं भी किसी उद्घाटन की खबर नहीं थी, किसी ने कोई फौता नहीं काटा था, कोई सार्वजनिक सभा नहीं हुई थी, कहीं भी किसी का अभिनंदन नहीं हुआ था, कोई मान पत्र भेंट करने की नौबत नहीं आई थी, किसी हवाई अड्डे या स्टेशन पर स्वागत समारोह नहीं हुआ था, किसी का भी ताज़ा चित्र नहीं छपा था। सब अखबार खाली थे, पता नहीं ऐसा क्यों हुआ।
नाक तो सिर्फ एक चाहिए थी और वह भी भूत के लिए। अब आगे देखिए, जॉर्ज पंचम के ऊपर जिंदा नाक लगा दी गई। अब यह जिंदा नाक किसकी थी, क्या थी, यह खबर अखबारों में नहीं छपी थी। खबर सिर्फ इतनी थी कि जॉर्ज पंचम के जिंदा नाक लगाई गई है, जो बिल्कुल असली है, पत्थर की नहीं है। उस दिन अखबारों में और कोई भी खबर छापा ही नहीं गया था, सिर्फ जॉर्ज पंचम की नाक की ही चर्चा की गई थी। अब ऐसा क्यों हुआ यह किसी को पता नहीं था। नाक तो सिर्फ एक चाहिए थी और वह भी किसके लिए, तो जॉर्ज पंचम की जो मूर्ति थी उसके लिए चाहिए थी। तो बच्चों, आज की बस इतनी सी कहानी है। चलिए देखते हैं इससे संबंधित प्रश्नों को। सबसे पहले यहाँ देखिए शब्दार्थ दिया गया है। रोगन शब्द का अर्थ होता है चिकना लेप जो किसी वस्तु को चमकाने के लिए उस पर लगाया जाता है। तो रोगन का इस्तेमाल कहाँ किया गया था, आप हमें कमेंट करके बताएं। अचकचाया यानी चौंकना या भौचक्का होना। पहला प्रश्न हमारा है, जॉर्ज पंचम की नाक को फिर से लगाने के लिए मूर्तिकार ने क्या-क्या प्रयास किए? तो देखिए मूर्तिकार ने क्या-क्या प्रयास किए हैं। जॉर्ज पंचम की लाट की नाक को लगाने के लिए मूर्तिकार ने सबसे पहले उस पत्थर को खोजने का प्रयास किया जिससे वह मूर्ति बनी थी। फिर भारत के सभी पहाड़ों और सभी महापुरुषों की मूर्तियों का निरीक्षण करने के लिए पूरे देश का दौरा किया। अंत में जीवित व्यक्ति का नाक काटकर जॉर्ज पंचम की मूर्ति पर लगा दी गई। दूसरा प्रश्न, नाक लगाने से पहले क्या-क्या तैयारियां की गई थी? तो बच्चों, नाक लगाने से पहले क्या-क्या तैयारियां की गई थी? फिर से पहरेदारों को तैनात किया गया था, तालाबों को सुखाकर साफ किया गया था और उसमें ताज़ा पानी भरा गया था ताकि वह जिंदा नाक सूखे ना। देखिए इसका उत्तर हो जाएगा, नाक लगाने से पहले हथियारबंद पहरेदारों की तैनाती की गई तथा आसपास के तालाब को सुखाकर ताज़ा पानी डाला गया। तीसरा प्रश्न है, अखबारों ने जिंदा नाक लगाने की खबर को किस तरह प्रस्तुत किया? देखिए, अखबारों ने बस इतना ही छापा, नाक का मसला हल हो गया। जॉर्ज पंचम की लाट के जिंदा नाक लगाई गई है, अर्थात नाक पत्थर की नहीं लगती। कैसी लगती है? जिंदा। चौथा प्रश्न, जॉर्ज पंचम की नाक लगाने वाली खबर के दिन अखबार चुप क्यों थे? तो देखिए बच्चों, इसका उत्तर हो जाएगा, ब्रिटिश सरकार को दिखाने के लिए किसी जिंदा इंसान की नाक जॉर्ज पंचम की लाट पर लगाना किसी को पसंद नहीं आया। इसके विरोध में तथा शर्मिंदगी के कारण अखबार उस दिन चुप रहे। पांचवा प्रश्न हमारा गतिविधि दिया गया है। यह पाठ एक व्यंग रचना है जिसमें मौजूदा व्यवस्था पर कुछ कथनों द्वारा करारी चोट की गई है, जैसे फाइलें सब कुछ हजम कर चुकी थी। इस पाठ में प्रयुक्त इस प्रकार की सभी कथन को ढूंढ कर लिखिए। बच्चों, व्यंग रचना क्या होता है? तो व्यंग रचना हम उस रचना को कहते हैं जिसमें हंसी मजाक के जरिए बड़ी से बड़ी बातें कह दी जाती है और सामने वाले को बुरा भी नहीं लगता है। तो इस प्रकार की रचना को हम व्यंग रचना कहते हैं। यहाँ देखिए, शंख इंग्लैंड में बज रहा था, गूंज हिंदुस्तान में आ रही थी। तो बच्चों, पहले वाक्य में किस पर व्यंग किया गया है? तो अखबारों पे व्यंग किया गया है, मीडिया पर व्यंग किया गया है। दूसरा व्यंग हमारा है, गश्त लगती रही और लाट की नाक चली गई। अब यहाँ देखिए, कानूनी व्यवस्था पर व्यंग की गई है कि गश्त के बावजूद भी क्या हो गया, लाट की नाक चोरी हो गई। तीसरा हमारा है, सभी सहमत थे कि अगर यह नाक नहीं है तो हमारी भी नाक नहीं रह जाएगी। अब यहाँ देखिए, यह व्यंग जो है वह किस पे है? चापलूसी पे है। जो हमारे देश के राजनेता हैं उनकी चापलूसी, सरकारी तंत्रों की चापलूसी पर किया गया व्यंग है। एक की नज़र ने दूसरे से कहा कि यह बताने की जिम्मेदारी तुम्हारी है। अब देखिए, इस व्यंग में किस बात को उजागर किया गया है? तो इस व्यंग में सरकारी व्यवस्था के ऊपर है। क्या होता है, आप लोगों ने भी देखा होगा, सरकारी कामकाज में क्या होता है, वह एक काम को दूसरे के ऊपर टालते जाते हैं, अपनी जिम्मेदारियों से भागते जाते हैं। तो यह व्यंग उन सरकारी राजतंत्रों के ऊपर किया गया है। पुरातत्व विभाग की फाइलों के पेट चीरे गए पर कुछ भी पता नहीं चला। तो यहाँ पर व्यंग किया गया है सरकारी विभागों पर। अगला हमारा है, यह छोटा सा भाषण फौरन अखबारों में छप गया। यहाँ पर बच्चों अखबारों के ऊपर व्यंग किया गया है। तो बच्चों, आज का ये Worksheet यहीं समाप्त होता है। Worksheet आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके अवश्य सूचित करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अगले Worksheet में। आप सबका धन्यवाद।